Hello viewers, KB Thind class में आप सबका स्वागत है। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे ncertpsychology class12 के चैप्टर नंबर 2 आत्म एवं व्यक्तित्व के अंतर्गत प्रक्षेपी तकनीक, जिसे इंग्लिश में Projective Techniques कहा जाता है। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। पिछले वीडियो में हमने व्यक्तित्व के मूल्यांकन के लिए यानी पर्सनैलिटी असेसमेंट के लिए जिन टेक्निक्स का अध्ययन किया था वे सभी प्रत्यक्ष तकनीक हैं यानी डायरेक्ट टेक्निक्स हैं। प्रत्यक्ष तकनीक यानी व्यक्ति से ही उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्राप्त की जाती है और उसके आधार पर उसकी पर्सनैलिटी के बारे में पता लगाया जाता है। जिस व्यक्ति के व्यक्तित्व का मूल्यांकन हो रहा होता है उस व्यक्ति को क्लियरली ये पता होता है कि उसके व्यक्तित्व का मूल्यांकन किया जा रहा है, यानी उसके व्यक्तित्व की विशेषताओं के बारे में पता लगाया जा रहा है। इस सिचुएशन में प्रयोज्य यानी जिसके ऊपर यानी जिसकी पर्सनैलिटी का असेसमेंट किया जा रहा है वो कॉन्शियस रहता है, अवेयर रहता है। ऐसे में वो अपनी पर्सनल फीलिंग्स, अपने थॉट्स और अपने मोटिवेशंस को बताने में हिचकिचाहट महसूस करता है, क्योंकि उसे पता होता है कि जिस तरह के रिस्पॉन्स वो देगा उससे उसकी पर्सनल बातों को लोग जान जाएँगे। ऐसी स्थिति में प्रयोज्य यानी जिसके व्यक्तित्व का मूल्यांकन किया जा रहा है वो उन रिस्पॉन्सेस को देने की कोशिश करते हैं जो कि सोशली डिजायरेबल होते हैं, यानी समाज के द्वारा मान्य तरीके होते हैं, उन्हीं के अनुसार वो व्यवहार करने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर किसी व्यक्ति से यह प्रश्न पूछा जाए कि कोई व्यक्ति परेशानी में है तो क्या आप उसकी मदद करेंगे, तो डेफिनेटली अगर वो व्यक्ति यह आंसर देता है कि वो उसकी मदद नहीं करेगा तो इस तरह का जो व्यवहार है वो सामाजिक रूप से मान्य नहीं है। तो वो व्यक्ति भले ही अपनी पर्सनल लाइफ में दूसरों की मदद ना करे, लेकिन इन परीक्षणों में वो समाज के मान्य तरीकों के आधार पर ही रिस्पॉन्स करेगा, यानी यहाँ पर वो ये कहेगा या बताएगा कि वो हमेशा दूसरों की मदद करता है। फ्रायड के मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत में ये माना गया है कि मानव व्यवहार का एक बड़ा भाग अचेतन अभिप्रेरणाओं के द्वारा नियमित होता है, यानी हम जो भी बिहेवियर करते हैं वो बिहेवियर कहीं ना कहीं हमारे अनकॉन्शियस में जो मोटिव्स होते हैं, जो प्रेरणाएं होती हैं, उनके द्वारा संचालित और नियंत्रित होता है। पर्सनैलिटी असेसमेंट यानी व्यक्तित्व मूल्यांकन की जो प्रत्यक्ष विधियां हैं, जिनमें व्यक्ति से सीधी तौर पर सूचनाएँ एकत्र की जाती हैं, उन प्रत्यक्ष विधियों के द्वारा किसी व्यक्ति के अचेतन पक्ष यानी जो उसका अनकॉन्शियस है उसको एक्सपोज नहीं किया जा सकता, उसको समझा नहीं जा सकता। और इस तरह ये प्रत्यक्ष विधियां पर्सनालिटी के असेसमेंट में यानी उसके वास्तविक वर्णन में असफल होती हैं। तो इस समस्या का समाधान किस तरह से किया जा सकता है? इसके लिए मूल्यांकन की अप्रत्यक्ष विधियों का उपयोग किया जा सकता है। अप्रत्यक्ष विधियां जिन्हें प्रक्षेपी तकनीक कहा जाता है। अब हम ये समझ लेते हैं कि प्रक्षेपी तकनीक या Projective Techniques क्या हैं। Projective Techniques या प्रक्षेपी तकनीकों का विकास अचेतन अभिप्रेरणाओं और भावनाओं का मूल्यांकन करने के लिए किया गया है। यानी जो प्रक्षेपी तकनीक हैं, Projective Techniques हैं, उनके द्वारा हम अचेतन अभिप्रेरणाओं यानी हमारे अनकॉन्शियस में जो भी मोटिव्स हैं और जो फीलिंग्स हैं उनका मूल्यांकन कर सकते हैं, उनका पता लगा सकते हैं। प्रक्षेपी तकनीक कम संरचित होती हैं, यानी ये लगभग अनस्ट्रक्चर्ड होती हैं। यानी प्रक्षेपी तकनीकों में ऐसे उद्दीपक या स्थिति का प्रयोग किया जाता है, यानी प्रयोज्य को ऐसे उद्दीपक या ऐसी सिचुएशन दी जाती है जो कि अनस्ट्रक्चर्ड होती है। अनस्ट्रक्चर्ड यानी जो क्लियर नहीं होती, स्पष्ट नहीं होती। और ऐसी सिचुएशन जो कि क्लियर ना हो, अस्पष्ट हो, असंरचित हो, वहां पर प्रयोज्य अपनी फीलिंग्स, अपने डिजायर्स और अपनी नीड्स को एक्सप्रेस करता है, प्रोजेक्ट करता है। अनजाने में ही वो उन्हें बता देता है। प्रयोज्य को ये पता भी नहीं होता कि वो अपने बारे में बात कर रहा है, यानी अपनी फीलिंग्स, अपनी डिजायर्स और अपनी नीड्स के बारे में बता रहा है, अचेतन मन में छुपे हुए अपने मोटिव्स के बारे में बता रहा है, लेकिन वो अनजाने में ही ऐसा कर जाता है। और फिर प्रयोज्य के द्वारा जो भी रिस्पॉन्स दिए जाते हैं उन रिस्पॉन्सेस की व्याख्या एक्सपर्ट्स के द्वारा की जाती है। अलग-अलग प्रक्षेपी परीक्षणों में व्यक्तित्व के मूल्यांकन के लिए अलग-अलग तरह की सामग्रियों का प्रयोग किया जाता है, यानी इनमें से कुछ में स्याही के धब्बे, कुछ में शब्द और कुछ में चित्र वगैरह प्रयोग किए जाते हैं। जो प्रक्षेपी तकनीकें होती हैं या प्रक्षेपी परीक्षण होते हैं उनमें कुछ विशेषताएं पाई जाती हैं। ये विशेषताएं क्या हैं उनको समझ लेते हैं। सबसे पहली विशेषता है कि Projective Techniques में जो भी उद्दीपक प्रयोग किए जाते हैं वो उद्दीपक पूर्णतः असंरचित होते हैं। असंरचित यानी वो अनस्ट्रक्चर्ड होते हैं और क्लियरली डिफाइन नहीं होते, यानी उनको देखकर कोई स्पष्ट अनुक्रिया नहीं की जा सकती है क्योंकि वो क्लियर नहीं होते। हर व्यक्ति अपने तरीके से उसका अर्थ लगाता है। जिस भी व्यक्ति के व्यक्तित्व का मूल्यांकन किया जाता है उस व्यक्ति को मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है, किस लिए ये मूल्यांकन किया जा रहा है, उसमें किस तरह से मार्किंग की जाएगी और किस तरह से उसकी व्याख्या की जाएगी, इस बारे में कुछ भी नहीं बताया जाता। प्रयोज्य को ये बता दिया जाता है कि आपके द्वारा जो भी अनुक्रिया की जाएगी या जो रिस्पॉन्सेस दिए जाएंगे वो सही या गलत नहीं है। व्यक्ति के द्वारा जो भी रिस्पॉन्सेस दिए जाते हैं उनसे उसकी पर्सनालिटी के किसी पक्ष को समझा जा सकता है, यानी जितने भी रिस्पॉन्सेस व्यक्ति करता है उसे उसके पर्सनालिटी के किसी न किसी पहलू को जाना और समझा जा सकता है। इस तरह के परीक्षणों में अंक प्रदान करना और इसकी व्याख्या करना, इंटरप्रिटेशन करना बहुत टाइम टेकिंग होता है, इसमें काफी वक्त लगता है और कभी-कभी ये आत्मनिष्ठ होता है, यानी व्यक्ति अपने अनुभव के आधार पर, अपनी समझ के हिसाब से, अपने दृष्टिकोण से व्याख्या करता है। जितने भी Projective Techniques होते हैं इनमें अंक नहीं दिए जाते हैं, यानी मार्क्स नहीं दिए जाते, बल्कि उनकी जगह पर गुणात्मक विश्लेषण किया जाता है, यानी गुणों का विश्लेषण किया जाता है। और इस तरह के विश्लेषण के लिए बहुत हाई लेवल की ट्रेनिंग की जरूरत होती है। आपके कोर्स में ink blot test, TAT, Rorschach picture frustration, sentence completion test और ड्रॉ ए पर्सन टेस्ट शामिल हैं, जो कि Projective Techniques के अंदर आते हैं। आज की क्लास में हम इंक ब्लॉट टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। रोर्शा मसी लक्ष्म परीक्षण। मसी लक्ष्म परीक्षण, मसी मतलब होता है स्याही, लक्ष्म मतलब धब्बे। इस परीक्षण को स्याही धब्बा परीक्षण या इंक ब्लॉट टेस्ट भी कहा जाता है। इस परीक्षण का निर्माण हरमन रोर्शा के द्वारा किया गया था, इसलिए इसे रोर्शा स्याही धब्बा परीक्षण, रोर्शा इंक ब्लॉट टेस्ट या रोर्शा मसी लक्ष्म परीक्षण कहा जाता है। इस परीक्षण को हरमन रोर्शा के द्वारा बनाया गया था, जो कि स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। इस परीक्षण का निर्माण हरमन रोर्शा ने 1921 में किया था। अब हम ये देख लेते हैं कि इस परीक्षण में होता क्या है या इस परीक्षण से पर्सनालिटी असेसमेंट कैसे किया जाता है। तो इस टेस्ट में 10 कार्ड्स होते हैं, उन कार्ड्स पर मसी लक्ष्म यानी कि स्याही के धब्बे होते हैं। जब हम छोटे थे तो हमारी क्लास के बच्चे इंक या कलर में धागे को डुबोकर कॉपी के बीच में रखकर कॉपी बंद करके उस धागे को खींच लेते थे, तो एक तरह का डिजाइन बन जाता था। इस टेस्ट में 10 कार्ड्स होते हैं जिन पर मसी लक्ष्म यानी कि स्याही के धब्बे बने होते हैं, यानी एक कार्ड पर एक स्याही धब्बा होता है। इनमें 5 कार्ड ऐसे होते हैं जिन पर काले और सफेद रंग के धब्बे होते हैं। इन 10 कार्ड्स में से 5 कार्ड ऐसे होते हैं जिन पर काले और सफेद रंगों के धब्बे होते हैं। 2 कार्ड ऐसे होते हैं जिन पर लाल और काले स्याही के धब्बे होते हैं और बाकी 3 कार्ड्स ऐसे होते हैं जिन पे पेस्टल रंगों के धब्बे होते हैं। पेस्टल रंग यानी रंगीन धब्बे, जैसे हरे, नीले, नारंगी, गुलाबी आदि। ये जो धब्बे होते हैं वो एक विशिष्ट आकृति के साथ सममितीय रूप में होते हैं, यानी सिमेट्रिकल रूप में होते हैं। सिमेट्रिकल यानी किसी कागज के पन्ने पर अगर हम स्याही गिराएं और फिर उसको आधा मोड़ दें तो जब हम उसे खोलेंगे तो दोनों तरफ एक जैसे धब्बे दिखाई देंगे, यानी आधा धब्बा उस आधे पेज पर और आधा धब्बा दूसरे पेज पर सेम वैसा का वैसा दिखाई देगा। आप देख सकते हैं कि 10 कार्ड्स हैं। 10 कार्ड्स में से 5 कार्ड्स जो हैं वो ब्लैक हैं, ब्लैक एंड व्हाइट। इन 10 कार्ड्स में से 5 कार्ड ऐसे हैं जो काले सफेद हैं, 1, 2, 3, 4 और 5। 2 कार्ड्स ऐसे हैं जो कि थोड़े लाल काले हैं, आप देख सकते हैं, और 3 कार्ड्स ऐसे हैं जिनमें पेस्टल कलर्स हैं, नीला, हरा, गुलाबी, पीला, इस तरीके से पेस्टल कलर है। तो ये कुल 10 कार्ड्स हैं और आप देख सकते हैं कि ये सिमेट्रिकल हैं, यानी स्याही का धब्बा गिरा के उस कागज को यहाँ बीच से फोल्ड कर दिया तो जैसा डिजाइन एक तरफ बना था वैसा ही दूसरी तरफ बना है। आप हर कार्ड में इस तरीके से देख सकते हैं कि ये सिमेट्रिकल है, यानी कागज को ये धब्बा गिराया और उसके बाद यहाँ मिडिल पर से इसको फोल्ड कर दिया, तो दबाव पड़ने पर जब हम उसे ओपन करेंगे तो आधी जो डिजाइन इस तरफ थी सेम वैसी ही डिजाइन दूसरी तरफ होगी। इसमें से हर धब्बा 7 इंच गुणे 10 इंच साइज के पेपर पर प्रिंटेड है। जब इन कार्ड्स को प्रयोज्यों को दिखाया जाता है तो ये कार्ड्स 2 स्टेप्स में यानी 2 चरणों में प्रयोज्य के सामने लाए जाते हैं। पहले चरण या पहले स्टेप को निष्पादन मुख्य या परफॉर्मेंस प्रॉपर कहा जाता है। इस स्टेप में प्रयोज्य को जब कार्ड दिखाए जाते हैं तो उससे पूछा जाता है कि कार्ड में वे क्या देख रहे हैं, यानी एक एक करके कार्ड दिखाए जाते हैं। पहला कार्ड जब दिखाया गया तो पहले स्टेप में, मतलब हर कार्ड को दिखाने के लिए 2 स्टेप हैं। पहला स्टेप है परफॉर्मेंस प्रॉपर या निष्पादन मुख्य, जिसमें कार्ड को दिखाकर ये पूछा जाता है कि आपको कार्ड में क्या दिखाई दे रहा है, और उसी कार्ड को दिखाने पर दूसरा स्टेप ये किया जाता है जिसे इंक्वायरी कहते हैं। उसमें सब्जेक्ट से ये पूछा जाता है कि आपने जो भी देखा, यानी कार्ड में आपने जो भी देखा वो आपको कहाँ दिखा, किस तरीके से दिखा, उसका बेस क्या है, और इस तरीके से जो भी रिस्पॉन्स प्रयोज्य ने किया है उसका एक डिटेल तैयार कर लिया जाता है। इस तरीके से एक एक करके सारे कार्ड्स दिखाए जाते हैं। सब्जेक्ट जो भी रिस्पॉन्स करता है उस रिस्पॉन्स से एक सार्थक या सही सही डिसीजन या निर्णय उसकी पर्सनालिटी के बारे में लिया जा सके, इसके लिए सही है कि इस परीक्षण का सही तरीके से उपयोग किया जाए और प्रयोज्य के द्वारा जो भी रिस्पॉन्स दिए गए हैं उनकी ठीक-ठीक व्याख्या की जाए और परीक्षण को सही तरीके से उपयोग करने और प्रयोज्य द्वारा दिए गए रिस्पॉन्सेज की ठीक तरीके से व्याख्या करने के लिए मनोवैज्ञानिक का प्रशिक्षित होना आवश्यक है। अप्रशिक्षित या अनट्रेंड व्यक्ति इन परीक्षणों को सही तरीके से नहीं कर सकता। इसके अलावा जो भी डेटा कलेक्ट होते हैं, यानी जो भी इंफॉर्मेशंस प्राप्त होती हैं, उन इंफॉर्मेशंस की इंटरप्रिटेशन यानी व्याख्या करने के लिए कंप्यूटर टेक्निक्स भी डेवलप किए गए हैं, जिनकी सहायता से प्रयोज्य की दी हुई रिस्पॉन्सेज की व्याख्या की जा सकती है। आप यहाँ देख सकते हैं कि इंक ब्लॉट या स्याही धब्बा परीक्षण का एक कार्ड दिया है। वैसे तो मैंने आपको दसों कार्ड्स दिखा दिए हैं। आपके कोर्स में इन परीक्षणों का बहुत ही संक्षिप्त विवरण दिया गया है। जब आप हायर क्लासेस में जाएंगे तो इन परीक्षणों का पूरा विस्तृत विवरण वहां पर आपको मिलेगा। सो व्यूवर्स, ये थी आज की क्लास। कैसी लगी आज की क्लास? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया और मेरे चैनल के दूसरे वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स करना ना भूलिए। धन्यवाद।